इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे Gujarat state fertilizers and chemical limited के बारे में, जिसको हम इंश्योर GSFC के नाम से भी जानते हैं। कंपनी ने अपने क्वार्टर फोर के नंबर्स को पब्लिश कर दिया है। तो चलिए देखते हैं इस बार के नंबर्स कैसे रहे। और कंपनी की तरफ से एक फाइनल डिविडेंड की भी अनाउंसमेंट हुई, जो कि अपनी फेस वैल्यू के अकॉर्डिंग करीबन 200% का डिविडेंड है और जो डिविडेंड है वो चार रुपये प्रति शेयर का हमें देखने को मिल रहा है। तो चलिए देखते हैं GSFC के इस बार के कंसोलिडेटेड नंबर्स कैसे रहे। तो लेफ्ट में आपको स्टैंडअलोन डेटा देखने को मिलेगा, राइट साइड में कंसोलिडेटेड। तो सारे फिगर लाख में इन करोड़ में हम लोग बात करने वाले। जो क्वार्टर फोर की अर्निंग्स है कंपनी की वो आपको इधर देखने को मिलेंगी, देन थ्री का डेटा है, then last year quarter four की अर्निंग्स आपको थर्ड रो में देखने को मिलेंगी। तो चलिए देखते हैं इस बार के रेवेन्यू कितने रहे कंपनी की। तो ईयरली बेसिस की अगर बात करी जाए तो लास्ट ईयर कंपनी के रेवेन्यू 2383 के थे, वो इस बार 1965 करोड़ पे आ गए और क्वार्टरली 2007 से 1965। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर अगर आप देखेंगे तो लगभग 2% की गिरावट है, बट ईयरली बेसिस पे आपको 18% का डिक्लाइन देखने को मिल रहा है कंपनी के टोटल रेवेन्यूज़ में। उसके बाद अदर इनकम भी आप ऐड करेंगे रेवेन्यू में तो आएगी टोटल इनकम, जो कि ईयरली 2400 से 2017 पे आ गई, क्वार्टरली 2089 से 2017 पे। तो Q on Q plus Y on Y दोनों ही जगह इनकम इस बार हमें कम देखने को मिल रही है। देन एक्सपेंसेस की अगर बात करें तो 2100 करोड़ से 1900 पे आ गए ईयरली और 1946 से 1993 पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो साल दर साल खर्चे कम रहे क्योंकि इनकम कम रही और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बहुत ही नॉमिनल से खर्चे कंपनी के बढ़ चुके हैं। देन डिस्कस करते हैं total profit for the period, company को कितना हुआ आफ्टर ऑल दी एडजस्टमेंट्स। तो लास्ट ईयर क्वार्टर फोर में कंपनी के जो प्रॉफिट थे वो 224 करोड़ के थे, वो इस बार सिर्फ और सिर्फ 24 करोड़ पे आ गए। और क्वार्टर वाइज क्वार्टर थ्री में 117 करोड़ के प्रॉफिट थे, वो इस बार 24 पे आ गए। तो साल दर साल काफ़ी बड़ी गिरावट हमें ऑलमोस्ट 88-90% के अप्रॉक्स देखने को मिल रही है और क्वार्टर वाइज भी लगभग 80% की गिरावट हमें प्रॉफिट्स में देखने को मिल रही। तो इस बार जो GSFC के नंबर है कुछ खास नहीं है, आपको प्रॉफिट काफ़ी ज़्यादा कम होते हुए देखने को मिल रहे हैं। सेम रिफ्लेक्शन EPS में 5.64 से 0.63 पे आ गया ईयरली और 2.96 से 0.63 पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। जिस तरीके से प्रॉफिट कम हुए सेम EPS में भी गिरावट देखने को मिल रही है। अगर पूरे फाइनेंशियल ईयर की बात करें तो 23 की अर्निंग्स है लास्ट में, देन 24 का डेटा है। टोटल इनकम अगर आप देखेंगे तो 11,517 से 9,500 करोड़ पे आ गई। तो साल दर साल इनकम भी कंपनी की काफ़ी कम रही है। एक्सपेंसेस की बात करें तो 9,900 करोड़ से 88 पे आ गए। इनकम कम रही तो खर्चे भी कंपनी के कम देखने को मिल रहे हैं। देन डिस्कस करते हैं टोटल प्रॉफिट। तो पूरे ईयर एंड में 23 में कंपनी को जो प्रॉफिट थे वो 1265 करोड़ के थे, वो इस बार कम होकर 563 पे आ गए। तो साल दर साल भी प्रॉफिट्स में बड़ी गिरावट हमें देखने को इस बार मिल रही है। सेम रिफ्लेक्शन EPS में 31 से कम होकर 14.16 पे आ गया। तो जिस तरीके से प्रॉफिट कम हुए सेम EPS में भी गिरावट हमें देखने को इस बार बिल्कुल मिल रही है। अगर पूरे दोस्तों सेगमेंट रेवेन्यू की बात करें तो फर्टिलाइजर प्रोडक्ट्स का सेगमेंट जो है वहाँ पे अगर आप देखेंगे तो साल दर साल 1700 करोड़ से कम होकर इस बार 1300 पे आ गए, क्वार्टरली 14 से कम होकर 13 पे। देन इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स की अगर बात करें तो 620 से 631 यहाँ पे ईयरली बेसिस पे ग्रोथ है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी अच्छा खासा जंप देखने को मिला। बट जो मेन सेगमेंट है फर्टिलाइजर प्रोडक्ट्स का, वहाँ पे आपको दोनों ही जगह सेगमेंट में गिरावट देखने को मिले। तो ओवरऑल दोस्तों ये थे गुजरात स्टेट फर्टिलाइजर्स के नंबर जो कि बिल्कुल भी हमें इस बार अच्छे देखने को नहीं मिल रहे हैं। तो मोस्ट प्रोबेबली मार्केट का भी एक नेगेटिव रिएक्शन हो सकता है इस पर और शेयर प्राइस में भी गिरावट आ सकती है। तो आपके पास GSFC के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।